हेलो स्टुडेंट्स, वेलकॉम तू माई यूट्यूब चैनल ऑनलाइन लर्निग आज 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 इस वीडियो में देखेंगे अप्रेंटेशिप और इंटर्नशिप में डिफ्रेंस क्या है यहां पे मैं कुच पोड़ल के नाम बताऊंगी कुच давай साइट के जहां पे आज आएको जाकर रजिस्ट्रेशन करना hop होगा आगे जब आप apprenticeship और internship करना चाहते हैं तो और यहां पे मैं कुछ government और private companies के नाम भी बताऊंगी तो मेरे इस वीडियो को पूरा ज़रूर लास्तर देखते रहें तो यह देखिए यहां पी मैंने यह जो बनाया है इससे हम समझते हैं apprenticeship का पहले मतलब शौर्ट में समझते हैं क्योंकि यह जो बना है इससे ही आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा मैंने ब्रीफ में पूरा इंटर्शिप और apprenticeship का जो अलग अलग वीडियो बनाया है उसमें तो बताया ही है तो देखते हैं पर्पस क्या होता है apprenticeship का purpose होता है training देना इसका purpose होता है कि आपको experience देना ठीक है ट्रेनिंग मींस आप पहले से ही decided रहते अपने career path के लिए यहां पर आपको करीयर क्या करना है यह बताया जाता है internship और apprenticeship यह वाला जो box ने इसं इंटर्णशिप का है यह इंटर्णशिप का है और यह इंटर्णशिप का है और यह जो है इसमें क्या सिमिलारिटीज है यह देख रहे हैं तो यह फर हाइली स्किल्ड जॉब ठीक है यह जनरल जॉब ट्रेनिंग ही होती है यह लॉंग टम रहता है यह शॉट टम रहता है फ् पे पेड और यह अनपेड हो सकता है, यह full time है, यह part time और full time, यह contract basis पे हो सकता है, यह not contract basis, leave with a certificate, यहाँ पे आपको certificate दिया जाते हैं, यहाँ पे सिफ आप experience gain करते हैं, that's it, employee could receive state based tax credit, यहाँ पे employee could save money, यह अलग है, employee status, यहाँ पे आपको employee की status मिलती है, यहाँ पे as a trainee और employee status दोनों रह सकते हैं, यह दोनों में similarities क्या है, कि यह entry level का है, and may be with full time offer, full time का आपको offer मिल सकता है दोनों में, और hands on experience, दोनों में आपको experience मिलता है, कि experience आप gain करते हैं, okay, मतलब यह entry level का ही रहता है, यह means आपको आगे career करना है, दोनों के लिए तो आपको पता होना चाहिए, आपको जो भी career करना, career आप करना चाहते हैं, उस field से related means entry level का है, जो full time, full time हो सकता है, and experience होते हैं कुछ, अब हम यहाँ पे internship, apprenticeship के पहले कुछ portals देखते हैं, apprenticeship.gov.in, portal.mhrd.nats.government.in, apprenticize.in, nsdcindia.org, और यहाँ पे dgdt.government.in, यह आप same as it is, जो है, यह link मैंने दिया है, same as it is, आप अगर अपने google में type करेंगे, तो यह खुल जाएगा, अब हम देखते हैं कुछ companies, यह है, देखे, अप्रॉक्स मैं यह बता दू, apprenticeship जो है, वो government की companies कराती है, internship जो है, वो mostly private companies कराती है, तो यहाँ पे देखे, railway, coal India, sale, hail, bheil, ONGC, power grid, यहाँ पे मैंने कुछ options ही बताएं, ऐसे बहुत धेरो companies हैं, बहुत सारे companies हैं, जो मैं यह लिख नहीं सकती है, मैंने example सी कुछ बताएं, सेम इसी तरीके से, internship के कुछ portals देखते हैं, like internship.aicte, यह government है, इंटर्ण शाला, let's intern, hello intern, make intern, नितियायो, यह भी government है, तो internship जो देखेंगे, आप government और private दोनों कराती है, बट mostly, most of the time, internship को private companies कराती हैं, और apprenticeship को government companies कराती हैं, और यह है कुछ company internship की, like Facebook, Britannica, Cadbury's, Google, Amazon, Cisco, Philips, Mi Mobile, तो यह सारी चीज़े हैं जो internships कराती हैं, और online भी होता है, सबसे best portal जो है internship के लिए, वो intern शाला है, यहापे आपको बहुत सारी opportunities मिलती हैं, simply आपको register करना, register करना बहुत simple, अगर आप चाहते हैं कि मैं registration का process भी बता हूँ, apprenticeship और internship से ले लेटे हैं, तो मुझे comment में ज़रूर बताईएगा, मैं apprenticeship का जो website है, गॉर्मेंट में उसमें कैसे register करना है, क्या क्या चीज़े लगेंगी वो मैं बता सकती हूँ, और intern शाला में भी मैं बता सकती हूँ, क्या क्या चीज़े आपको आगे, internship में लगेगी और internship में आपको अपना profile बनाने के लिए क्या करना होता है, इंटर्शिप और apprenticeship का आई होप आप लोगों ने मैंने जो भी कुछ इस वीडियो में समझाया, आप समझे होंगे, वैसे तो मैंने इंटर्शिप और apprenticeship का पहली वीडियो बना चुकी हूँ, यहां पर मैं सिफ आपको इंटर्शिप और apprenticeship में डिफ्रेंस और similarities क्या है सिफ यह बताना चाहती थी, तो मेरा वीडियो यह आप लोगों के लिए helpful रहा होगा, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी यूट्यूब चैनल ऑनलाइन लर्निंग को ज़रू सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए थैंकी सो मच हो वाचिंग दीस वीडियो और मुझे जरूर बताएगा कमेंट करके कि आप इंट थैंकी सो मच वाचिंग दीस वीडियो